डियर व्यूअर्स, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं मेरा channel MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूअर्स, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो है hemochromatosis. वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना टॉपिक। सबसे पहले बात करेंगे कि hemochromatosis क्या है। hemochromatosis दरअसल में जिनियाती ख़राबी है जिसकी वजह से जिस्म के अंदर जो आयरन का ज़ख़ीरा होता है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। hemochromatosis को आयरन स्टोरेज डिसऑर्डर भी कहा जाता है। आम लोगों की निस्बत जो hemochromatosis के मरीज़ होते हैं तो उनमें आयरन बहुत तेज़ी से जज़्ब होता है और बहुत बड़ी मिकदार में जज़्ब होता है। hemochromatosis के जो मरीज़ होते हैं तो उनके जो अहम ऑर्गन्स होते हैं तो उसके अंदर जो आयरन है वो जमा होना शुरू हो जाता है और वो ऑर्गन्स होते हैं पेनक्रियाज, जिगर और दिल। और इन अहम ऑर्गन्स को बहुत ख़तरनाक हद तक नुकसान पहुंच सकता है आयरन की ज़्यादा मिकदार जमा होने की वजह से। बात करते हैं कि hemochromatosis की वजह क्या चीज़ बनती है। तो दरअसल में एक जीन है जो कहलाता है एच एफ ई और इस जीन में जब म्यूटेशन आता है तो ऐसे लोगों को फिर hemochromatosis होता है। बात करते हैं कि जो hemochromatosis के मरीज़ होते हैं तो उनमें अलामात कैसी होती हैं और कौन सी होती हैं। तो ऐसे मरीज़ों को दिल की बीमारी लाहक हो जाती है, पेट में दर्द होता है, थकते बहुत ज़्यादा हैं, वज़न दिन ब दिन कम होता है, जिस्म में कमज़ोरी पैदा हो जाती है। ख़वातीन में जो हैज़ का अमल है वो इर्रेगुलर होता है, टाइम पर नहीं होता या फिर बिल्कुल हैज़ आता नहीं है। मर्दों में इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो सकता है, जोड़ों में दर्द होता है और बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं। बात करते हैं कि hemochromatosis की तशख़ीस हम कैसे कर सकते हैं। तो कुछ टेस्ट हैं जिसकी मदद से hemochromatosis की तशख़ीस हम कर सकते हैं। उन टेस्ट में जो टेस्ट शामिल हैं वो है liver biopsy, genetic testing, MRI scan, abdomen का सीटी स्कैन, ब्लड टेस्ट में सीरम फेरिटिन का टेस्ट किया जाता है और ट्रांसफरीन सेचुरेशन चेक की जाती है। बात करते हैं कि hemochromatosis से हम ख़ुद को कैसे बचा सकते हैं। तो ऐसे लोग जिनकी फैमिली हिस्ट्री हो कि उनकी फैमिली में hemochromatosis के मरीज़ हों तो ऐसे एडल्ट्स को फिर चाहिए कि वो अपनी स्क्रीनिंग करें और चेक करें कि कहीं उन्हें भी तो hemochromatosis नहीं है। बात करते हैं hemochromatosis के इलाज पर कि इसका इलाज क्या है। तो hemochromatosis के जो मरीज़ होते हैं उनसे कहा जाता है कि वो हर दो से चार महीने के बाद जो खून है वो डोनेट करें ताकि उनके खून में जो आयरन का लेवल है वो मेंटेन हो सके, बरकरार रह सके।
इसके अलावा इन्हें कहा जाता है कि विटामिन सी का ज़्यादा इस्तेमाल ना करें, ज़्यादा से ज़्यादा ताज़ा सब्जियों का और ताज़ा फ्रूट्स का इस्तेमाल करें। इसके अलावा इनसे कहा जाता है कि रेड मीट का इस्तेमाल कम कर दें और शेलफिश जो है वो बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।